So hi guys, welcome to the another brand new video of GamZo application. आज की वीडियो में मैं आपको GamZo application का कंप्लीट गाइड देने वाला हूं, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं एंड आप सभी के मन के अंदर जितना भी डाउट है सभी डाउट को क्लियर करने वाला हूं। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, जो भी आपका प्रॉब्लम्स है वो इस वीडियो को देखने के बाद सॉल्व हो जाने वाला है, ठीक है। तो सबसे पहला पॉइंट है हमारा how to add money in wallet. बहुत सारे लोगों को मनी ऐड करने में दिक्कत होती है, तो उनको मैं अच्छे से समझा देता हूँ। सबसे पहले होम में आना है, वॉलेट पे क्लिक करना है, यहाँ पे ऐड मनी का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पे आपको यू पी आई के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड आपके सामने बारकोड आ जाएगा। इस बारकोड का आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है एंड जो भी ऐप आप यूज करते हो पेमेंट के लिए वो ऐप को खोलना है, स्कैनर पे जाना है एंड यहाँ पे गैलरी से आप ये वाला क्यू आर कोड का फोटो चूज कर लेना एंड पेमेंट कर देना, आपका मनी ऐड हो जाएगा, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए मैं अमेजन यूज करता हूँ तो यहाँ स्कैनर में जाऊंगा, स्कैन फॉर गैलरी क्लिक करूंगा क्योंकि मैंने स्क्रीनशॉट लिया है। तो ऐसे करके आप स्क्रीनशॉट लेके यहाँ पे जैसे स्कैन करोगे पेमेंट करना है, बस आपको पेमेंट जैसे सक्सेसफुल आ जाना है। आपको दोबारा से GamZo app को ओपन करना है एंड यहाँ पे इसी बारकोड पे रहना है, आपको बैक नहीं करना है, इसी बारकोड पे रहना है एंड बूम, यहाँ पे देख सकते हो हमारा ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हो चुका है, ठीक है। तो पेमेंट जैसे कर दोगे ये सक्सेसफुल हो जाएगा। दूसरा तरीका है आपको दोबारा से यू पी आई पे क्लिक करना है। यहाँ पे नीचे में एक बटन देखने को मिलेगा पे यूजिंग इंस्टॉल यू पी आई app, तो यहाँ पे इसके ऊपर जैसे क्लिक करोगे आपके फोन में जितने भी यू पी आई ऐप होंगे इंस्टॉल होंगे वो यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो आप अपना ऐप चूज करके सिंपली पेमेंट कर दोगे तो यहाँ पे जैसे ही पेमेंट हो जाएगा आपको यहाँ पे बैक नहीं करना है एंड अपने आप बैक हो जाएगा एंड यहीं पे आपको पांच से दस सेकंड वेट करना है एंड आपके सामने यहाँ भी पॉपअप आ जाएगा ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल का। तो आप इस तरीके से इजीली मनी ऐड कर सकते हो। बाकी अभी मैं आपको दूसरा तरीका बता देता हूँ। यहाँ पे एक पेटीएम का भी ऑप्शन दिया गया है, तो ये पेटीएम वाला ऑप्शन सभी यूजर के लिए जो पेटीएम यूज करते हैं या नहीं यूज करते हैं सभी यूजर इस ऑप्शन का यूज कर सकते हैं। बस इसके ऊपर क्लिक करना है, आप debit card, credit card, U P I, net banking सभी तरीके से इस पेटीएम वाले ऑप्शन से ऐड कर सकते हो। दूसरा पॉइंट है हमारा how to join paid tournaments. अभी जो है पेड टूर्नामेंट ज्वाइन करने का तरीका थोड़ा अलग हो चुका है, तो उसके लिए आपको अपना गेम सेलेक्ट कर लेना। आप फ्री फायर खेलते हो फ्री फायर सेलेक्ट कर लेना, बीजीएमआई खेलते हो बीजीएमआई सेलेक्ट कर लेना। तो मैं एग्जांपल के लिए बीजीएमआई में बता देता हूँ। तो मैच ज्वाइन करते टाइम अच्छे से पहले मैच का टाइमिंग वगैरह देख लेना, प्राइस वगैरह सब कुछ देख लेना, ठीक है। फिर यहाँ पे आपको ज्वाइन का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो इस ज्वाइन के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। फिर यहाँ पे आपको अपना स्लॉट चूज करना है, यहाँ पे वही स्लॉट चूज करना जो कि आप रूम के अंदर बैठोगे, गेम के अंदर भी आपको इसी स्लॉट के अंदर बैठना है। अगर आप सिंगल खेलना चाहते हो तो यहाँ पे सिंगल स्लॉट चूज कर लेना। अगर आप अपने किसी टीममेट या किसी दोस्त को खिलाना चाहते हो तो यहाँ पे दूसरा स्लॉट भी चूज कर सकते हो, लेकिन अगर आपको सिंगल खेलना है तो सिंगल स्लॉट चूज कर लेना एंड दोस्त को खिलाना है तो दूसरा स्लॉट भी आपको चूज करना पड़ेगा। फिर कंफर्म स्लॉट पे क्लिक कर देना। फिर ऊपर में आपको ऐड प्लेयर का डिटेल्स डालना पड़ेगा, तो ऐड प्लेयर पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे जो बंदा खेलेगा उसका गेम का नाम डालना है। अगर आप खेलोगे तो आपका गेम के अंदर जो भी नाम हो डाल देना। फिर यहाँ पे मैं अपने दोस्त का भी ज्वाइन करा रहा हूँ तो यहाँ पे दोस्त का भी नाम डालूंगा, ठीक है। तो ऐसे करके आप स्क्वाड में भी चारों बंदों का रजिस्टर कर सकते हो एंड सोलो में सिंगल ही बंदा रजिस्टर करना पड़ेगा, ठीक है। तो ऐसे करके मैंने अपने दोस्त का भी यहाँ पे ऐड कर दिया है। फिर सिंपली मैं ज्वाइन पे क्लिक करूंगा एंड यहाँ पे दोनों की एंट्री कटेगी क्योंकि दोनों बंदे खेल रहे हैं, तो यहाँ पे दोनों की एंट्री कटेगी। एंड ज्वाइन पे जैसे ही आप क्लिक करोगे यहाँ पे बूम देख सकते हो हमारा सक्सेसफुली ज्वाइन हो चुका है। तो ऐसे करके आप मैच को ईजिली तरीके से ज्वाइन कर सकते हो। जो भी आप गेम खेलते हो आपको सेम इसी मेथड से मैच को ज्वाइन करना है।
अब मैं आपको बताने वाला हूँ how to play join tournaments. आपने जो मैच को ज्वाइन किया अब उसको खेलोगे कैसे, तो उसके लिए आपको ने जो मैच को ज्वाइन किया होगा उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा मैच स्टार्ट होने से पाँच मिनट पहले, तो आप नोटिफिकेशन देख लेना। नहीं तो आपने जिस गेम के मैच को ज्वाइन किया उस गेम के ऊपर क्लिक करना है, फिर यहाँ पे आपको सबसे नीचे में रूम आईडी पासवर्ड देखने को मिल जाएगा, तो इसको आप कॉपी करके सिंपली मैच को ज्वाइन कर सकते हो। नहीं तो आप इस मैच के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे भी आपको रूम डिटेल्स ऊपर में देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा एक और ऑप्शन है, आपको होम में आना है एंड यहाँ पे सबसे नीचे अपकमिंग में जाना है। अपकमिंग में भी आपको रूम आईडी पासवर्ड देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे इतनी सारी जगह से आप रूम आईडी पासवर्ड ले सकते हो एंड आपको रूम के अंदर यही आईडी पासवर्ड डाल के ज्वाइन कर लेना है। एंड याद रखना, जब भी आप रूम को ज्वाइन करोगे आपको अपने स्लॉट के अंदर ही बैठना है। जो आपने मैच को ज्वाइन करते वक्त टीम स्लॉट चूज किया था उसी स्लॉट के अंदर आपको रूम के अंदर भी बैठना है। एंड अगर आपके स्लॉट में कोई और आ जाता है तो आपको दूसरे के स्लॉट में जाके नहीं बैठना है, आपको स्पेक्टर में यहाँ पे इतने सारे खाली स्लॉट मिलेंगे तो आपको स्पेक्टर वाले में आके बैठ जाना है। आप दूसरे के स्लॉट में मत बैठना, आपको स्पेक्टर में आ जाना है। एंड आपके स्लॉट में अगर जो भी फालतू बंदा होगा उसको हम किक कर देंगे, उसके बाद फिर आप अपने स्लॉट में जाके बैठ सकते हो, ठीक है। लेकिन आप दूसरे के स्लॉट में मत बैठना, ठीक है। आप स्पेक्टर में आके इंतजार करना, जब हम उसको किक कर देंगे आप अपने स्लॉट में जाके बैठ जाना, ठीक है। एंड बहुत लोग ऐसा होते हैं कि भूल जाते हैं मैच ज्वाइन करने के बाद कि कौन सा स्लॉट चूज किया था, तो आपको सिंपली अपने गेम को सेलेक्ट करना है, आपने जिस भी गेम का मैच को ज्वाइन किया उस गेम को सेलेक्ट करना है, फिर उस मैच के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। उस मैच के ऊपर जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पे आपको सबसे नीचे में माई प्लेयर्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा, ठीक है। तो माई प्लेयर्स के ऑप्शन पे जैसे ही आप क्लिक करोगे यहाँ पे देख सकते हो मेरा यहाँ पे आ चुका है टीम फोर्टी का पोजीशन वन और टीम फोर्टी का पोजीशन टू, ये दोनों मैंने स्लॉट यहाँ पे चूज कर रखे हैं। तो आप भी यहाँ पे आके अपना स्लॉट चेक कर सकते हो एंड रूम के अंदर भी इसी स्लॉट के अंदर बैठना है, ठीक है। तो ऐसे करके आपको मैच को खेलना है एंड रूल को अच्छे से फॉलो करोगे तभी आपको प्राइज मिलेगा। अब चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, हम अपने बोनस मनी को कैसे यूज कर सकते हैं एंड फ्री मैच कैसे ज्वाइन कर सकते हैं। तो होम में आने के बाद नीचे स्क्रॉल करोगे, यहाँ पे एक बोनस मनी मैच का ऑप्शन देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पे हर गेम के बोनस मनी मैच होते हैं, B G M I, free fire, जो भी आप गेम खेलते हो यहाँ पे अपना बोनस मनी यहाँ पे यूज करके आप इस मैच को फ्री में ज्वाइन कर सकते हो। एंड आप डेली फ्री में बहुत सारा बोनस मनी कलेक्ट कर सकते हो। तो उसको कलेक्ट कैसे करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। बहुत सारे लोगों के मन के अंदर डाउट होता है कि हम भाई डेली कैसे फ्री में बोनस मनी कलेक्ट करें, तो मैं आपको डेली बोनस मनी कलेक्ट करना सिखा देता हूँ कि आप कैसे डेली बोनस मनी को कलेक्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको होम स्क्रीन में आ जाना है, यहाँ पे तीसरे ऑप्शन पे क्लिक करना है, यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कलेक्ट बोनस मनी, ठीक है। तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ से आप डेली फ्री में ये सभी टास्क को कंप्लीट करके फ्री में बोनस मनी कलेक्ट कर सकते हो। एंड यहाँ पे हल्का फुल्का ऐड भी देखने को मिल सकता है, तो ऐड को देखने के बाद स्किप कर दोगे तो यहाँ पे आपको डेली फ्री फ्री में बोनस मनी मिलता जाएगा। जैसे अभी मेरे को एक बोनस मनी मिल चुका है, ऐसे यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन है। एंड मैं स्क्रैच करके दिखा देता हूँ, स्क्रैच पे क्लिक करूंगा एंड यहाँ पे भी ऐड चलेगा तीन चार सेकंड का, तो इस ऐड को हम स्किप जैसे करेंगे हमें बोनस मनी मिल जाएगा। तो स्किप करेंगे एंड फिर उसके बाद यहाँ पे हम स्क्रैच करेंगे तो देख सकते हो यहाँ पे चौदह रुपये हमें बोनस मनी मिल चुका है। तो ऐसी करके यहाँ पे बहुत सारे टास्क दिए गए हैं, ये आप डेली कंप्लीट करके फ्री में बोनस मनी डेली के डेली कलेक्ट कर सकते हो।
एंड इसके अलावा एक रेफर अर्न का ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पे भी आप बोनस मनी कलेक्ट कर सकते हो। आपको पर रेफर का पच्चीस रुपये बोनस मनी मिलेगा एंड इस बोनस मनी का यूज करके आप डेली फ्री में गेम के मैच ज्वाइन कर सकते हो। एंड यहाँ पे बोनस मनी मैच में आना, फिर यहाँ पे सिंपली जो भी आप गेम खेलते हो गेम को सेलेक्ट करना एंड यहाँ पे आपको ज्वाइन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, ज्वाइन पे क्लिक करना और यहाँ पे कोई भी स्लॉट चूज करने के लिए नहीं बोलेगा। एंड एड प्लेयर पे क्लिक करके जो भी बंदा गेम खेलेगा, जो भी आपका गेम के अंदर नाम है डाल के यहाँ पे सिंपली ज्वाइन कर लेना है, ठीक है। तो ऐसे करके गाइज आप अपने बोनस मनी को यूज करके फ्री में मैच को ज्वाइन कर सकते हो। एंड देख सकते हो यहाँ पे हमारा ज्वाइन लिखा आ चुका है, ठीक है। एंड इसके अलावा गाइज आप अपने कॉन्टेस्ट को कैसे मैनेज कर सकते हो, यहाँ पे नीचे में आना है, यहाँ पे एक अपकमिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो जो भी आपके मैच होने वाले होंगे यहाँ पे अपकमिंग के सेक्शन में आपको देखने को मिल जाएंगे। एंड जो भी मैच स्टार्ट हो जाएगा वो ऑनगोइंग के सेक्शन में आ जाएगा, ठीक है। एंड जो मैच खत्म हो जाएगा जिसका रिजल्ट आ जाएगा वो कंप्लीट के सेक्शन में देखने को मिल जाएगा। एंड जिसने किल किया होगा, जिसने चिकन निकाला होगा उसको यहाँ पे प्राइज मिल जाएगा, ठीक है। इसके अलावा अगर आप सभी रिजल्ट देखना चाहते हो तो अपने गेम को सेलेक्ट करना एंड यहाँ पे भी एक रिजल्ट का देखने को ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। तो जो मैच को आपने ज्वाइन नहीं किया होगा आप उसका भी यहाँ पे रिजल्ट देख सकते हो। तो रिजल्ट के सेक्शन में आप सभी मैच के रिजल्ट देख सकते हो। अब मैं बताऊंगा आप अपने मनी को रिडीम कैसे कर सकते हो, क्योंकि आपने मैच भी खेल लिया, पैसा भी जीत लिया, अब रिडीम कैसे करना है। इसके लिए आपको अपने वॉलेट पे क्लिक करना पड़ेगा एंड यहाँ पे एक रिडीम मनी का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे जो भी पैसा आप रिडीम करना चाहते हो उसके ऊपर क्लिक करना, ऊपर में अकाउंट होल्डर नाम डालना है, जो भी आपका बैंक के अंदर नाम है वो डाल देना। फिर नीचे में यू पी आई I D डाल देना, सबको अपना यू पी आई I D पता ही होगा, अपने ऐप में जाके चेक कर लेना। फिर क्लेम पे क्लिक कर देना है एंड यहाँ पे बूम देख सकते हो हमारा सक्सेसफुली हो चुका है। एंड जिस दिन आप पैसा विड्रॉल करोगे उसी दिन पैसा आपको रात तक मिल जाएगा, ठीक है। तो विड्रॉल की भी कोई भी टेंशन नहीं है, ठीक है। इसके अलावा गाइज एक प्रॉब्लम बहुत ज्यादा होती है कि मैच के अंदर चीटर्स आ जाए तो रिफंड कैसे लें, ठीक है। तो उसके लिए गाइज आपको होम स्क्रीन में आ जाना। होम स्क्रीन में सबसे ऊपर में बैनर देखने को मिलेगा report cheater and get refund, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है एंड यहीं पे आप रिपोर्ट करके पैसा रिफंड ले सकते हो। तो यहाँ पे ईमेल वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करना एंड जो भी आपका GamZo का रजिस्टर नंबर है वो डाल देना एंड नीचे में मैच I D डाल देना जो कि आपको गेम के टाइटल में देखने को मिल जाएगा, मैच के टाइटल में। फिर यहाँ पे अपना गेम और मोड सेलेक्ट करना है। फिर यहाँ पे आपको अपना गेम के अंदर जो नाम है वो डालना है जिस नाम से आपने मैच ज्वाइन किया था। फिर यहाँ पे चीटर का नाम डालना है एंड जिस टाइप की चीटिंग हुई है वो यहाँ पे सेलेक्ट करना है। एंड एक और चीज़ है यहाँ पे जो बंदा गेम के अंदर बैन हो जाता है, बीच में के अंदर इन गेम बैन हो जाते हैं बहुत सारे लोग, या फिर जो लोग I D P leak करते हैं, तो उसका आप प्रूफ, अगर आपके पास कुछ प्रूफ है तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके यहाँ पे अगर दोगे तो आपको फ्री में गिफ्ट मिलेगा। फिर यहाँ पे पी ओ वी अपलोड करना पड़ेगा, स्क्रीन रिकॉर्डिंग, एंड उसके बाद नीचे में what do you want, आप क्या चाहते हो रिफंड या बैन, तो यहाँ पे वो सेलेक्ट कर लेना। फिर सबमिट जैसे करोगे आपको रिफंड मिल जाएगा। उसके बाद मैं आपको कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको लकी ड्रॉ के बारे में बता देता हूँ। उसके लिए आपको तीसरे ऑप्शन पे क्लिक करना है, यहाँ पे लकी ड्रॉ के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे हर लकी बंदे को यहाँ पे सौ रुपये मिलता है, ठीक है। तो आप इस लकी ड्रॉ को ज्वाइन कर सकते हो, सिर्फ दो रुपये का यहाँ पे लकी ड्रॉ है, तो इसको आप ज्वाइन कर लेना एंड अगर आप लकी होगे तो आपको फ्री में सौ रुपये मिल जाएगा। एंड उसके बाद यहाँ पे आप कंप्लीट के सेक्शन में आके देख सकते हो, पहले भी यहाँ पे लकी ड्रॉ हुए हैं एंड यहाँ पे विनर्स के नाम भी दिए गए हैं, ठीक है।
तो यहाँ पे लकी ड्रॉ ज्वाइन कर सकते हो। बाकी आप GamZo के पैसे से यहाँ पे कुछ बाय भी कर सकते हो, तो बाय प्रोडक्ट पे क्लिक करोगे तो GamZo के पैसों से आप ये चीज़ बाय भी कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे मैं प्रोफाइल की इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ, तो my profile में आप डिटेल्स देख सकते हो। उसके बाद my wallet में जाके अपने वॉलेट की डिटेल्स देख सकते हो एंड उसके बाद माई प्लेयर्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा जो कि एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसके लिए आपको प्लस पे क्लिक करना है एंड जो भी आप गेम खेलते हो उस गेम को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना एंड जो भी आपका गेम के अंदर नाम है ना वो यहाँ पे डाल देना। फिर आपको बार बार नाम डालना नहीं पड़ेगा मैच ज्वाइन करते टाइम, नहीं तो आप जब भी मैच को ज्वाइन करोगे वहाँ पर नाम डालना पड़ेगा। लेकिन माई प्लेयर में आके अगर आप प्लस पे क्लिक करके पहले से ही अगर गेम का नाम यहाँ पे सेलेक्ट करके डाल दोगे तो ऑटोमेटिक वहाँ पे नाम आ जाएगा, बस आपको मैच ज्वाइन करना होगा, बार बार नाम डालना नहीं पड़ेगा। तो जो भी आप गेम खेलते हो यहाँ पे उस गेम का नाम सेलेक्ट करके डाल देना, फिर आपको मैच ज्वाइन करते टाइम नाम नहीं पूछेगा, वहाँ ऑटोमेटिक ये नाम आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप माई प्लेयर्स में जाके ऐसे कर सकते हो। फिर उसके बाद यहाँ पे माई स्टैटिक्स देखने को मिल जाएगा, जो भी आपने मैच को ज्वाइन किया है, जितना पैसा जीते हो सब देख सकते हो। फिर यहाँ पे एक टॉप प्लेयर्स का भी ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो जो लोग यहाँ पे बहुत सारा पैसा कमाए, टॉप बंदे हैं, यहाँ पे टॉप हंड्रेड बंदे देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद रेफर अर्न आपको पता ही है, रेफर करोगे तो पच्चीस रुपए मिलेगा। फिर यहाँ पे हेल्प एंड सपोर्ट देखने को मिलेगा, तो आपको कुछ भी दिक्कत आता है इस फोन नंबर पे आप डायरेक्ट कॉल करके अपना प्रॉब्लम सॉल्व करा सकते हो। बाकी ईमेल आईडी भी दिया गया है। बाकी मोर पे जाके आपको यहाँ पे थोड़े लैंग्वेज भी चेंज करने के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे एंड बेसिक इन्फॉर्मेशन है, ठीक है। तो ऐसा करके गाइज आप GamZo application का यूज कर सकते हो। बाकी कुछ भी दिक्कत आता है आपको कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है, कस्टमर केयर का कॉलिंग नंबर दिया गया है, तो इस नंबर पे आप कॉल करके डायरेक्ट अपना प्रॉब्लम सॉल्व करा सकते हो। बाकी अगर आपके मन में कुछ अभी भी डाउट्स बचा हुआ है तो कमेंट में पूछ सकते हो। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।